हेलो वीवर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं Wasim Sadique Quraishi. वीवर्स, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं b.ed distance mode के ताल्लुक से। मानू की ये पहली लिस्ट जारी हो चुकी है, इसके ताल्लुक से कुछ बात करेंगे हम। मैं आपको इसमें डेट बताऊंगा और क्या-क्या उसका प्रोसीजर क्या है और आपको डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लेकर जाना है, मैं सब इसमें तफसील से इस वीडियो में आपको बताऊंगा। और फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपको इसमें जो डेट दी गई है कि आपको कौन सी डेट को सेंटर के ऊपर पहुंचना है, तो 31 August 2019, उसके बाद 1 तारीख यानी 1 सितंबर और 3 सितंबर, ये 3 दिनों में ये सब वेरिफिकेशन होंगी। आपको डायरेक्ट Documents Verification करवाना है, आपको सेंटर वगैरह चुनने की ज़रूरत नहीं है। आपको ऑलरेडी जो लिस्ट है उसके सामने आपको जो लिखा हुआ दिख रहा होगा, पीसी दरभंगा, बुरहानपुर या जम्मू कश्मीर या बेंगलोर, जो भी आपने सेंटर सेलेक्ट किए होंगे फॉर्म में, तो वो आपको डायरेक्ट सेंटर मिल चुका है। बस अब आपको Documents Verification करवाना है और ऑनलाइन पेमेंट करना है। पेमेंट इसकी जो है वो सत्ताईस हज़ार रुपये है। तो सबसे पहले इकतीस तारीख, सॉरी 3 August, फिर 1 तारीख और फिर 3 सितंबर, यानी 1 सितंबर 3 सितंबर, इस तरीके से होगा। लेकिन आपको पहुंचना 31 तारीख को ही है, क्योंकि ये एक्स्ट्रा डेज दिए हुए होते हैं, 1 सितंबर 3 सितंबर, अगर ये काम इनका बच गया तो आगे करेंगे ऐसे। तो ये पहली लिस्ट है। आपका टाइमिंग जो है तो 9 बजे से तो दोपहर के 2 बजे तक के रहेगा। आपको जो सेंटर दिए हुए हैं जहाँ पर आप डायरेक्ट जाकर वेरिफिकेशन करवा सकते हैं वो है दरभंगा बिहार में है, भोपाल मध्य प्रदेश में, आसनसोल वेस्ट बंगाल के अंदर है, उसके बाद औरंगाबाद महाराष्ट्र में, संभल यूपी में, बिदर कर्नाटक, मेवात हरियाणा, जे एंड के जम्मू कश्मीर है और बेंगलोर कर्नाटक में। तो आप इनमें से कोई भी जगह पर जाकर आपके Documents Verification करवा सकते हैं। इसकी जो फीस है वो है सत्ताईस हज़ार रुपये। आप इसमें क्रेडिट कार्ड, आपके डेबिट कार्ड का इस्तेमाल आप कर सकते हैं डायरेक्ट ऑनलाइन पेमेंट करने के लिए। आपको अभी करना ही है कि आपके अकाउंट में आप सत्ताईस हज़ार रुपये रख लीजिए, जिस वक्त आपका एडमिशन हो जाएगा तो आपको फ़ौरन वहाँ पर पेमेंट करना पड़ेगी। उसके बाद इसके लिए जो कार्ड आप वैलिड रहेंगे तो वैलिड क्रेडिट कार्ड आप यूज़ कर सकते हैं, डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग के थ्रू भी आप पेमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट इसमें हम देखें तो यहाँ पर अगर आपने देखा होगा लिस्ट जो जारी हुई है उसमें, तो उसमें एप्लीकेशन नंबर स्टार्टिंग में दिया हुआ है, उसके बाद में हॉल टिकट यानी जो आपका हॉल टिकट नंबर उसमें दिया हुआ है, आपका नेम है, उसके बाद आपका जेंडर है और जनरल रैंक है। तो ओबीसी और जनरल रैंक को उसने मिक्स किया है, ठीक है। कैटेगरी और अलॉटेड कैटेगरी है और उसमें में अलॉटेड कैंपस, आपका कैंपस के आगे आपका सेंटर का नाम दिया हुआ है। आपको लेकर क्या जाना है साथ में, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो मैं उसके डॉक्यूमेंट्स आपको कुछ बता देता हूँ तफसील से कि आप कैसे लेकर जाएंगे उसको सब, ताकि आपको वहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम ना हो।
देखिए यहाँ पर दिया है कि डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर है इसके लिए, जो वो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स चाहिए आपके, और उसके साथ में उसकी दो फ़ोटो कॉपी चाहिए, यानी पूरा सेट जो भी आप वहाँ पर देने वाले हैं तो उनकी ज़ेरॉक्स आपके पास होनी चाहिए। तो आप दो नहीं करके तीन सेट बना लीजिए अभी, और आपके फ़ोटो वगैरह सब रेडी रखिए। तो आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स है उसके दो दो फ़ोटो कॉपी आप सब कर ले, एक एक्स्ट्रा कर ले अपने लिए तो तीन कर लीजिए, ठीक है। आपको दो वहाँ पर वो सबमिट करना पड़ेंगे। उसके बाद आपका जो b.ed का एंट्रेंस टेस्ट आपने जो दिए जुलाई 2019 में, तो उसका हॉल टिकट लगेगा, और two copies of online application form, आपने ऑनलाइन जो फॉर्म भरा था उसके दो कॉपीज में लगेंगी। आपका जो है तो प्रूफ चाहिए कि आपने दसवीं और बारहवीं में आपको कोई सब्जेक्ट urdu था तो उसका प्रूफ आपको चाहिए। टेंथ एसएससी या उसके इक्विवेलेंट बोर्ड एग्जामिनेशन का सर्टिफिकेट उसमें चाहिए। उसके बाद मार्कशीट चाहिए आपकी ग्रेजुएशन की या पोस्ट ग्रेजुएशन की, ठीक है। और उसमें परसेंटेज का क्राइटेरिया इसमें यहाँ पर नहीं दिया है, लेकिन वो पचास परसेंट होता है, तो उससे ज़्यादा हो या पचास हो कम से कम। आप अगर स्कूल में जॉब पर है तो आपको सर्टिफिकेट चाहिए, एम्प्लॉयर सर्टिफिकेट। आप जो स्कूल में वहाँ के हेडमास्टर से भी आप ले सकते हैं, या आपके जो शहर में बीओ होगा, ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर, उसका भी आप उस पर सिग्नेचर या सिक्का लेकर जा सकते हैं। उसके बाद अगर आपने कोई सर्विस पर नहीं है, लेकिन आप कोई टीचर ट्रेनिंग कोर्स आपने दो साल का फेस टू फेस मोड में किया हुआ है, तो आप आ, वो सर्टिफिकेट लेके जा सकते हैं। माइग्रेशन सर्टिफिकेट चाहिए। माइग्रेशन सर्टिफिकेट उन लोगों को चाहिए जो मौलाना आज़ाद यूनिवर्सिटी से नहीं है। अगर आपने ग्रेजुएशन मौलाना आज़ाद यूनिवर्सिटी से किया है तो आपको माइग्रेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, और अगर आप अदर यूनिवर्सिटी से है तो आपको माइग्रेशन की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। अगर आप कैटेगरी में आते हैं, यानी ओबीसी, एससी, एसटी के अंदर आप आते हैं, तो उसका सर्टिफिकेट आपको वहाँ पर देना होगा। सर्टिफिकेट इसमें जो चाहिए वो नेशनल लेवल का चाहिए, स्टेट लेवल के सर्टिफिकेट इसमें नहीं चलते हैं, क्योंकि ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी है इसलिए। तो आप फ़ौरन बनवा लें। अब इतनी फास्ट ये हुआ है कि एकदम लिस्ट आई है और एकदम से डेट आ गई है सामने, तो आप ऐसा कर सकते हैं कि वहाँ पर अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप अंडरटेकिंग लिख कर दे सकते हैं कि हम आठ या दस रोज़ के अंदर ये डॉक्यूमेंट्स जमा करवाएंगे। तो कंसिडर करते हैं बहुत से सेंटर वाले, तो वो कर लेंगे। अगर आपकी प्रॉब्लम आप बताएंगे कि बहुत ही फास्ट ये सब काम हो गया है तो बिल्कुल वो कंसिडर करेंगे। आपको कोई भी डॉक्यूमेंट्स प्रॉब्लम आती है तो आप वहाँ पर अंडरटेकिंग लिख कर दे दीजिए कि हम आठ दस रोज़ में सब जमा करवा देंगे। हाँ, उसके साथ में दो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो आपको चाहिए वहाँ पर उस वक्त देने के लिए। तो ये सारी चीज़ें हैं।
और भी उसमें इंस्ट्रक्शन बहुत से दी हुई है कि फ़ीस वगैरह जो है वो आपको उसी वक्त जमा करानी होगी, अगर नहीं करवाते तो आपका एडमिशन नहीं होगा। तो ऐसे और भी बहुत सी चीज़ें उसमें दी हुई है। आगे हम लिस्ट में देखें तो यहाँ पर ऑलरेडी अच्छी बात यह है कि ऑलरेडी आपको सेंटर, स्टडी सेंटर मिल चुके हैं, बस आपको Documents Verification करवाना है और आपकी पेमेंट करना है। तो बस इतना ही अभी करना है आपको। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा जो भी स्टूडेंट है और जो जाने वाले हैं Verification के लिए उनमें शेयर कीजिए, हमें दुआ में याद रखिए और इसी तरह हमारे साथ बने रहे। इंशाल्लाह हम जल्द ही एक लाख सब्सक्राइबर को क्रॉस कर लेंगे। So thank you for watching this video. Thank you.